हेलो फ्रेंड्स तो अभी मॉर्निंग के हो रहे हैं साढ़े नौ और मैं बना रही हूँ नाश्ते के लिए ब्रेड पकौड़ा। तो मैंने बेसन घोला था एक्चुअली चीला बनाने के लिए, बेसन का चीला जो बनता है ना, वो बनाने के लिए घोला था। क्योंकि इसमें देखिए आप देख सकते हैं, इसमें ग्रीन चिली, अनियन, टोमेटो वगैरह शिमला मिर्च वगैरह सब कुछ मैंने मिक्स कर दिया था। बट एक्चुअली क्या हुआ, फिर बच्चे बोले कि नहीं, मुझे हमें ब्रेड पकौड़ा खाना है और बाहर मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, बहुत अच्छी बारिश हो रही है, बहुत बढ़िया वेदर हो रखा है। तो मैंने सोचा कि चलो इसी बेसन से मैं ब्रेड पकौड़ा बना देती हूँ। जो बेसन घोल दिया था ये भी यूज़ हो जाएगा और ब्रेड पकौड़ा में भी शायद अच्छा दूसरा नया टेस्ट हो जाए। चाय भी मेरी रेडी हो गई है एंड ब्रेड पकौड़ा भी बन रहे हैं। बन बनाते बनाते में सबको
ये ब्रेड पकौड़े। बारिश के मौसम में थोड़ा टेस्टी लगते हैं। अभी बन रही है मेरी चाय और यहाँ और भी बन रहा है ब्रेड पकौड़ा, क्योंकि आज मौसम बहुत अच्छा है, बारिश का मौसम हो रखा है तो बारिश के मौसम में थोड़ा सा।
तो फ्रेंड्स लंच नाश्ता सबको हो चुका है और मैं अभी रेडी हो गई हूँ। ये मैंने ब्लू आईलाइनर लगाई थी आज अपने आईज़ पे, तो बस वही देख रही थी। तो फिर मैं रेडी होके जा रही हूँ अपने फ्लैट पे। वहाँ पे इसमें पेंट का काम चालू हो गया है, तो बस हम लोग वही देखने जा रहे हैं थोड़ा सा। तो उसी के लिए रास्ते में। और आज का मौसम बहुत ही सुहाना, बहुत ही प्यारा, जैसे कि आप देख सकते हैं रोड पूरी भीगी, अभी भी बारिश हो रही है और वैसे जो झीसी वाली बारिश होती है ना, वैसी बारिश हो रही है, बहुत तेज़ बारिश नहीं हो रही है। और इसकी वजह से फिर मैंने गाड़ी के विंडोज़ भी ओपन कर रखे हैं, तो और भी अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छी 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 सी हवा चल रही है और हल्की हल्की झीसी वाली बारिश हो रही है, तो बहुत ही सुहाना मौसम है, बहुत ही मज़ा आ रहा है गाड़ी में बैठ के जाने में। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं। और ये मेरी गाड़ी में ये न्यू शंकर जी आ गए हैं। मेरी बहुत मन था कि मैं ऐसे शंकर जी को अपनी गाड़ी में लगाऊं, तो एक दिन ये गाड़ी की सर्विस कराने गए थे और वहाँ से लगा लाए थे, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और फ्रेंड्स अब हम पहुँच चुके हैं अपने पार्किंग में, जो सोसाइटी की पार्किंग है वहाँ आ गए हैं हम गाड़ी करने। जो हमें पार्किंग अलाउड थी ना फ्रेंड्स, वहाँ पे बारिश का पानी आ रहा था, मतलब वहाँ गाड़ी नहीं खड़ी कर सकते थे, सीधे गाड़ी पे ही सारा पानी। तो इन्होंने छोटी सी इसकी क्लिप बनाई है कंप्लेंट डालने के लिए, तो क्लिप बना ली इन्होंने। अब हम चल रहे हैं ऊपर, देखेंगे कैसा काम हो रहा है, कहाँ तक पहुँचा है।
तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए अपने फ्लैट में और यहाँ पे देखिए अभी वाइट सीमेंट से ये खाली जगह सब भर रहे हैं। जो जो कारपेंटर का काम करते समय कहीं कहीं फूट गया है या कुछ खाली जगह रह गया तो उसमें वाइट सीमेंट फिल कर रहे हैं। एंड उसके बाद होगा इस पर पीओपी एंड उसके बाद फिर कलर होगा। तो यहाँ अभी सब कुछ ऐसे पड़ा हुआ है। कारपेंटर का काम लगभग कंप्लीट ही हो चुका है। हमें एक दो छोटे काम कराने हैं, जैसे अभी अपना बेड वगैरह सही कराना है तो वो तो अभी शिफ्टिंग के बाद होगा जब हम बेड यहाँ लाएँगे। एंड बाकी तो और सारा काम फाइनल हो चुका है कारपेंटर का। तो बस अभी पेंट हो जाएगा, उसके बाद हम शिफ्ट करेंगे। और अब हम जा रहे हैं वापस घर। लेकिन घर जाने से पहले भी हमें कहीं और भी जाना है, एक इंपॉर्टेंट क्योंकि हम लोग एक्चुअली कुछ सोच रहे हैं कि अपने घर के कुछ वॉल्स पे वॉलपेपर लगाने का तो बस उसी के लिए हमने सोचा चलो आज वो भी देख लगते, देख लेते हैं, अगर कुछ समझ में आएगा तो फिर हम फाइनल कर देंगे तो उसी के लिए हम जा रहे हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स मैंने ये कुछ वॉल पेपर देखी, ये बच्चों के कमरे के लिए देख रही थी और अपने रूम के लिए भी देखा, लिविंग रूम के लिए भी देखा। तो बच्चों के लिए ये सौर मंडल जो होता है ना, ये स्पेस वाला और सौर मंडल, ये सब, यही सब देख रही थी। ये मेरे को थोड़ा सा अच्छा लग रहा था, बट देखते हैं। और अपने रूम के लिए भी हमने एक दो देखा है। ये सब तो बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों के लिए, मतलब चीकू का खाली, चीकू ईशू का रूम एक ही है, तो जैसे ये वाला ईशू के रूम के लिए सही था, ये ईशू के रूम में सही लगेगा, क्योंकि ईशू चीकू दोनों का रूम है तो उस हिसाब से हमें लगाना पड़ेगा। चीकू को तो सब अच्छा ही लगेगा, पर ये बहुत ज़्यादा छोटे बच्चों वाला भी नहीं लगा सकती, क्योंकि फिर वो ईशू को पसंद नहीं आएगा और अच्छा भी नहीं लगेगा। ये तो बहुत छोटे बच्चों के लिए है था ये वाला, तो ये वाला नहीं, मुझे वो थोड़ा जो चाँद सितारों वाला है ना, सौर मंडल जिसे कहते हैं, स्पेस वाला, वो मुझे अच्छा लग रहा था। ये फिर हम अपने रूम के लिए देख रहे थे, लिविंग रूम के लिए और अपने रूम के लिए देख रहे थे। तो लिविंग रूम में हम एक वॉल ग्रे करा रहे हैं, तो उसके साथ हमें ये ये वाला जो वॉलपेपर है ना, ये थोड़ा सा समझ में आ रहा था कि ये उसके साथ कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा। वाइट ग्रे की एक वॉल रहेगी और वाइट ग्रे का इसमें है, तो ये वॉल पे अब पता नहीं लगने के बाद कैसा लगता होगा, क्या लुक आएगा। अभी इस पेज पे तो अच्छा लग रहा था। बाकी सब मतलब फ्लावर्स वगैरह, ये फ्लावर वगैरह फूल पत्तियाँ ये हम नहीं लगाना चाह रहे हैं, थोड़ा सा अलग हटके लगाना चाह रहे हैं। तो बस देख रहे थे कि शायद कुछ समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स हम ढाई बजे के घर से निकले थे और अभी बज रहे थे साढ़े सात, तो बहुत थकन हो गई थी, तो अब पहुंचना था फटाफट घर, क्योंकि बच्चे भी घर पे सुबह से अकेले ही हैं। तो चलिए आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मिलती हूँ फ्रेंड्स, तब तक के लिए bye bye, take care and bye bye.